क्या आपने कभी सोचा है कि हमारे घरों तक बिजली कैसे पहुंचती है? आपने सड़कों के किनारे या बड़े मैदानों पर बिजली के बड़े बड़े खंभे लगे देखे होंगे। इन इलेक्ट्रिक खंभों का इस्तेमाल बिजली को हमारे दफ्तरों, स्कूलों, घरों और कई अलग अलग जगहों तक पहुंचाने के लिए किया जाता है। आइए देखें कि हमारे घरों तक बिजली कैसे पहुंचती है। बिजली के खंभे से घर तक एल और एन की दो इंसुलेटेड वायरें लाई जाती हैं। एल को लाइव वायर कहा जाता है, जो 220 वोल्ट्स के हाई पोटेंशियल पर है। एन को न्यूट्रल वायर कहा जाता है, जो शून्य वोल्ट के लो पोटेंशियल पर है। लाइव वायर एल और न्यूट्रल वायर एन के बीच पोटेंशियल डिफरेंस 220 वोल्ट है। लाइव वायर बिजली के खंभे से सबसे पहले मेन्स फ्यूज एफ में प्रवेश करती है। इस फ्यूज की रेटिंग 50 एम्पियर्स है। मेन्स फ्यूज से लाइव वायर मीटर में जाती है और मीटर एम से न्यूट्रल वायर सीधे जोड़ी जाती है। ये मीटर एम electrical ऊर्जा को किलोवाट आवर या यूनिट्स में रिकॉर्ड करता है। इस तरह का मीटर और फ्यूज आपके क्षेत्र के बिजली बोर्ड द्वारा आपके घर में स्थापित किया जाता है। मीटर एम की वायरें मेन स्विच एस से जुड़ी हैं। यदि कोई खराबी आ जाए या मरम्मत करनी पड़े, तब बिजली की आपूर्ति बाधित करने के लिए इस स्विच को इस्तेमाल किया जाता है। आगे चलकर इन दो वायरों को अलग अलग दो सर्किटों में विभाजित किया जाता है। लाइटिंग सर्किट में 5 एम्पियर का फ्यूज और हीटिंग सर्किट में 15 एम्पियर का फ्यूज होता है। 5 एम्पियर का लाइटिंग सर्किट बल्बों, पंखों या बिजली की कम खपत करने वाले उपकरणों जैसे कम लोड के लिए इस्तेमाल किया जाता है। 15 एम्पियर का हीटिंग सर्किट रेफ्रिजरेटरों, एयर कंडीशनरों और माइक्रोवेव्स या बिजली की अधिक खपत करने वाले उपकरणों जैसे भारी लोड के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसे पावर सर्किट भी कहा जाता है। इन सर्किटों के साथ अलग अलग फ्यूज होते हैं। यदि कोई शॉर्ट सर्किट होता है तो सबसे पहले प्रदान किया गया फ्यूज उड़ता है और सर्किट के अन्य भागों को नुकसान नहीं पहुंचाता।